हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? मैं Amit Talda, आपका फ्रेंड, फिलोसोफर एंड गाइड। तो ये CSEET May 22 Passouts के लिए sir, purely CSEET May 22 Passouts के लिए प्योरली वीडियो है और फुल डिटेल में आपको मैं बताऊंगा कि आपको CS EXECUTIVE में क्या करना है, कैसे अप्रोच करना है, अलग-अलग क्या-क्या फॉर्मेलिटीज़ हैं, क्या-क्या इंस्टीट्यूट का, अ, IMPORTANT DATES होते हैं, बरोबर। सारे सवाल जो अभी आपके मन में होंगे, जैसे आपने अपना पास का रिजल्ट देखा होगा और इमीडिएटली पढ़ाकू बच्चे प्लानिंग करना स्टार्ट कर देते हैं, सर CS EXECUTIVE का कैसा होगा, कब होगा, हम एग्जाम कब दे सकते हैं, रजिस्ट्रेशन कब करवाना है, बहुत सारे सवाल आपके मन में होंगे। तो आज इस वीडियो में सारे सवालों के जवाब मैं दूंगा। बस आपसे मैं पेशेंस चाहता हूं, फुल वीडियो देखना, सारी डिटेल्स मैं धीरे-धीरे करके बताऊंगा। काफी अपने खुद के मैं एक्सपीरियंसेस भी बताऊंगा जो आपको काम आएंगे, जिससे आप काफी गलतियां नहीं करोगे, काफी गलतियों को ओवरराइड कर सकते हो आप। तो बने रहिए इस वीडियो में, ठीक है। वीडियो लाइक जरूर कर देना और चैनल सब्सक्राइब कर देना अगर आप ये चैनल पे नए हो, ठीक है। चलिए स्टार्ट करें। तो मई 22 आप पास कर चुके हो CSEET, अब आप CS EXECUTIVE के जर्नी में आ चुके हो, ठीक है। टेक्निकली तो अब आप CS में आए हो, ठीक है। CSEET was an entrance exam, तो टेक्निकली CS में नहीं होती है। CS का पहला जो स्टेज होता है that is CS EXECUTIVE, ठीक है। तो टेक्निकली मैं आपको welcome कर सकता हूं कंपनी सेक्रेटरी कोर्स में, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। चलो एक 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 इंफॉर्मेशन मैं आपको देते जाऊंगा, एक एक आपको मैं, अ, पूरा जो एक ओवरव्यू है, आपको अभी क्या करना है, आपका क्या अप्रोच होना चाहिए, काफी बेसिक इंफॉर्मेशन जो अभी आपको अभी जितना समझ में आएगा मैं उतना ही बता रहा हूं। इसीलिए कह रहा हूं कि चैनल सब्सक्राइब कर लेना कि जैसे जैसे आप इस पढ़ाव में आगे जाओगे आपको मैं हर स्टेज पे जो नेसेसरी इंफॉर्मेशन, नेसेसरी गाइडेंस आपको लगेगा वो मैं रेगुलर वीडियोस के थ्रू बताते रहता हूं, ठीक है। चलिए let's start. तो ओवरऑल आपका ऐसा एक ओवरव्यू रहने वाला है, ठीक है। स्टेजेस क्या है एग्जीक्यूटिव के अंदर। सबसे पहला जो आपको काम अभी करना है that is registration, ठीक है, क्योंकि उसके फिक्स डेट्स होते हैं और उन्हीं डेट्स के हिसाब से आपका एग्जाम का एलिजिबिलिटी डिसाइड होता है, ठीक है। जब तक आप रजिस्ट्रेशन नहीं करते आप सीएस स्टूडेंट ही नहीं हो, ठीक है। तो सबसे पहला अर्जेंट काम जो आपको करना है that is registration with ICSI in a similar way जैसे आपने CSEET का करा था, बट काफी डिफरेंस है। CSEET में आपको पता ही होगा कि रजिस्ट्रेशन और एग्जाम फॉर्म इंटीग्रेटेड होता है, हजार रुपए आप भरते हो बस। यहां अलग-अलग है, यहां रजिस्ट्रेशन का प्रोसीजर अलग है और एग्जाम फॉर्म अलग से बाद में भरना पड़ता है, ठीक है। तो पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना है। नंबर टू, अब दो फॉर्मेलिटीज आपको और पूरी करनी पड़ेगी जो CSEET में नहीं थे, तो ये बहुत आपको परेशान करने वाले हैं फॉर्मेलिटीज, ठीक है। तो उनका नाम है sir ODOP, one day orientation programme, and other is pre exam, ठीक है। बहुत ही नए कंसेप्ट है, आपने ज्यादा इनके बारे में सुना नहीं होगा और अब मैं आपको काफी सारी इसके बारे में जानकारी दे दूंगा, ठीक है। और फिर आपको एग्जाम फॉर्म भरना है सर, ठीक है, एग्जाम फॉर्म भरना है। और एग्जाम फॉर्म जैसे आप भरोगे तो एग्जाम के 10 डेज पहले आपको एडमिट कार्ड मिल जाता है और फिर आप एडमिट कार्ड से एग्जाम दे सकते हो, ठीक है। मेजर इवेंट्स ये सारे होते हैं, ठीक है। पहला आपको रजिस्ट्रेशन करना है, side by side, side by side आपको ODOP और प्री एग्जाम क्लियर करना है, फिर एग्जाम फॉर्म भरना है और फिर अपने आप आपको एडमिट कार्ड आ जाएगा और आपको एग्जाम देना है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं, चलो। सबसे पहला है रजिस्ट्रेशन डेट्स, ठीक है। रजिस्ट्रेशन डेट्स, इसी से मैं आपको अटेम्प्ट आप कौन सा दे सकते हो इसकी जानकारी दूंगा, क्योंकि वो रजिस्ट्रेशन डेट के हिसाब से निकलता है, ठीक है। तो पहला जो ड्यू डेट आएगा that is thirty first May, thirty first May, अब भी कुछ दिन में थर्टी फर्स्ट में जो आने वाला है, that is the last date of registration. अगर आपको, अगर आपको दिसंबर 22 में बोथ ग्रुप देने हैं तो क्लियर है, अगर आपको दिसंबर में बोथ ग्रुप देने हैं तो ये डेट या इसके पहले रजिस्ट्रेशन कराना कंपलसरी है, नहीं तो आप बोथ ग्रुप नहीं दे पाओगे, क्लियर है। और अगर आपको सिंगल ग्रुप ही देना है, अगर आपको सिंगल ग्रुप ही देना है, कोई भी सिंगल ग्रुप देना है, मॉड्यूल 1 या मॉड्यूल 2, एक ही ग्रुप आपको देना है, देन आपका लास्ट डेट आएगा थर्टी फर्स्ट जुलाई। ऑन और बिफोर थर्टी फर्स्ट जुलाई आपको रजिस्ट्रेशन करवाना है, ठीक है। तो सबसे पहला काम आपको क्या करना है, आपको डिसाइड करना है कि आप दिसंबर में बोथ ग्रुप दोगे या सिंगल ग्रुप दोगे, उसके हिसाब से फिर आपको डेट्स अप्लाई हो जाएंगे, ठीक है। तो बोथ ग्रुप देने हैं तो थर्टी फर्स्ट में ऑन और बिफोर आपको रजिस्टर करना है। अगर आपको देना ही सिंगल मॉड्यूल है, सिंगल ग्रुप ही देना है दिसंबर 22 में, तो आपके लिए डेट होगा थर्टी फर्स्ट जुलाई। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर सर पैसा कितना लगेगा, फीस क्या है सर? तो जो CSEET पास होके एग्जीक्यूटिव में आ रहे हैं उनका फीस होता है सर 10,100। जी हाँ, 10,100। अभी आप 1000 रुपए भर के आ चुके हो, बट अब फीस काफी ज्यादा है। तो फीस है 10,100, जिसका ब्रेकअप मैंने आपको नीचे दिया हुआ है। इसके अंदर रजिस्ट्रेशन फीस होती है 2000 रुपए, एजुकेशन फीस होती है 6500 रुपए, प्री एग्जाम फी भी इंक्लूडेड है इसके अंदर 1000 रुपीज, एंड ODOP प्रोग्राम का भी फीस इसमें इंक्लूडेड है, दैट इज 600 रुपीज, ठीक है। इसके अलावा इंस्टीट्यूट को आपको कुछ भी नहीं देना है at the time of registration. इसके अलावा फिर सीधे आपको एग्जाम फॉर्म की फी भरनी होती है टू ICSI, ठीक है। तो दो ही फीस होती है ICSI की, एक है registration fee which is 10,100 और सेकंड फी जो आएगी दैट इज एग्जाम फॉर्म, जो मैं आपको बताऊंगा। क्लियर है? तो आपको समझ में आ गया कि एग्जाम अपना रजिस्ट्रेशन फी में प्री एग्जाम फी इंक्लूडेड है और ODOP फी भी इंक्लूडेड है, तो उसकी फी अलग से आपको नहीं भरनी होती है। और इसी में आपको फिजिकल मॉड्यूल्स भी मिलते हैं। जी हां, आपको फिजिकल मॉड्यूल्स मिलने वाले हैं, सारे सब्जेक्ट्स के मॉड्यूल एक साथ आपको मिलने वाले हैं और उसकी फीस इस 10,100 में इंक्लूडेड है। क्लियर है? चलिए फिर और एक दो सवाल के जवाब दे देता हूं कि यस, इस बार आपको लॉगिन आईडी और पासवर्ड मिलेगा, ठीक है। जो स्मैश पोर्टल है आईसीएसआई का, उसमें आपको सेपरेटली आईडी पासवर्ड मिलेगा। जैसे ही आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल होगा, आपको ईमेल और एसएमएस के थ्रू आपको अपना आईडी, आईडी और पासवर्ड मिल जाएगा, ठीक है। फिर वो लॉगिन करके आप एग्जाम फॉर्म भर सकते हो या जो भी फॉर्मेलिटीज होती हैं, एक प्रॉपर आपको इंटरफेस, एक आईडी मिलेगा जिसमें आप पूरा अपना डिटेल्स देख सकते हो, ठीक है। तो आईडी पासवर्ड इस बार आपको मिलने वाला है, ठीक है। चलिए अब मैं ब्रीफली आपको बता देता हूं कि ये ODOP और PRE EXAM क्या है, ठीक है। रजिस्ट्रेशन के बारे में आप सब समझ गए, फीस बता दिया, डेट्स बता दिए, ठीक है। अब आ जाओ ODOP, ठीक है। नाम में ही मीनिंग है one day orientation programme. Orientation programme क्या होता है? आपको बेसिक इंफॉर्मेशन दी जाती है about company secretary. Company secretary course में क्या होता है, कंपनी सेक्रेटरी क्या करता है, जॉब, इंडस्ट्री, बरोबर, बेसिक इंफॉर्मेशन आपको दी जाती है। ओरिएंटेशन प्रोग्राम होता है और एक ही दिन का होता है। ये आप ऑनलाइन भी कर सकते हो, इंस्टीट्यूट के ब्रांच में जाके भी एक दिन छह घंटा कर सकते हो, ठीक है। तो बस आपको इंस्टीट्यूट के टच में रहना है, जो भी आपका नियरेस्ट ब्रांच है उसके आपको टच में रहना है। जब भी वहां पे वन डे ओरिएंटेशन प्रोग्राम होता है, बस आपको पहले रजिस्टर करके चले जाना है। फीस तो ऑलरेडी भरी हुई है, फीस तो ऑलरेडी भरी हुई है, फीस नहीं भरनी पड़ती है, बस आपको अपना नाम रजिस्टर करना होता है और आप जाके वन डे उसको करके आओ और उसका बाकायदा आपको सर्टिफिकेट मिल जाता है। बस सिंपल फॉर्मेलिटी है। और आप ऑनलाइन भी चेक कर सकते हो, वो मैं सब आपको बाद में बताऊंगा, ठीक है। अभी आप ज्यादा उसके टेंशन में मत जाओ, ठीक है। चलो फिर आता है PRE EXAM, ठीक है। ये अपने आप में एक नया कंसेप्ट है जो और किसी भी कोर्स में नहीं है, मतलब मेरे नॉलेज में कंपनी सेक्रेटरी कोर्स में ये लाया गया है। नाम में ही मीनिंग है PRE EXAM. PRE EXAM मतलब जो आपका मेन एग्जाम होता है उसके पहले आपको एक और एग्जाम देना है। मेन एग्जाम के पहले आपको एक और एग्जाम देना है, ठीक है। तो मेन एग्जाम अलग ही है, main exam proper exam hall में होती है, फिजिकल होगी, जाके आपको देनी होगी, ठीक है। CSET टाइप नहीं है, आप समझ लो पहले। तो मेन एग्जाम जो होती है वो सेंटर बेस्ड होती है, उसमें कुछ पेपर रिटर्न होते हैं डिस्क्रिप्टिव और कुछ एमसीक्यू होते हैं, पर वो भी फिजिकल पेपर बेस्ड होता है, ठीक है। ऑनलाइन कुछ भी नहीं होता अब। तो मेन एग्जाम तो सेंटर बेस्ड होती है, आपको सेंटर में जाके प्रॉपर पेपर्स देने जैसे आप देते हो। पर ये जो PRE EXAM है ये आपको घर बैठे देनी है, ठीक है। PRE EXAM बहुत ही इनफॉर्मल है, बहुत ही रिलैक्स्ड वे में होती है, ये रिमोट प्रॉक्टर मोड में नहीं होती, मतलब आपको कोई देख नहीं रहा होता है, आपको बस घर बैठे इंटरनेट के थ्रू लॉगिन आईडी पासवर्ड से लॉगिन करना है और आपको हर सब्जेक्ट का एक एक एग्जाम क्लियर करना है। वो एमसीक्यू पैटर्न में ही होगा। PRE EXAM एमसीक्यू पैटर्न में ही होता है, ठीक है। घर बैठ के देना है, PRE EXAM एमसीक्यू पैटर्न में होता है और उसमें यस नेगेटिव मार्किंग भी होगी, 0.25 नेगेटिव मार्किंग उसमें होती है, ठीक है। तो ये सब है, ठीक है। इसके डेट्स अलग होते हैं, तो सब मैं आपको एक एक करके बताऊंगा। नेगेटिव मार्किंग होती है 0.25। जो भी एग्जाम मेन एग्जाम में आपको देना है, जो भी मॉड्यूल आपको मेन एग्जाम में देना है, उसी का PRE EXAM आपको देना होता है। तो अगर आप सिंगल मॉड्यूल ही देना चाहते हो तो सिर्फ सिंगल मॉड्यूल का ही PRE EXAM देना है। अगर आपको बोथ मॉड्यूल देने हैं मेन एग्जाम में तो आपको फिर बोथ मॉड्यूल का PRE EXAM देना पड़ेगा, ठीक है। सिंपल फंडा है, जो भी मेन एग्जाम देना है उन उन सब्जेक्ट का, उन उन मॉड्यूल का आपको PRE EXAM क्लियर करना होगा, ठीक है। फिर इसमें पासिंग क्राइटेरिया क्या है, ध्यान दो। मेन एग्जाम का क्राइटेरिया अलग होता है, मेन एग्जाम का क्राइटेरिया अलग होता है और PRE EXAM का क्राइटेरिया अलग होता है, ठीक है। तो PRE EXAM में एक ही क्राइटेरिया है, सिंगल क्राइटेरिया, 40 marks in each subject, ठीक है। सिंपल फंडा है, हर सब्जेक्ट में 40 मार्क आपको चाहिए, इसमें कोई एग्रीगेट पासिंग नहीं होती, ठीक है। किसमें? PRE EXAM में। मैं मेन एग्जाम की बात नहीं कर रहा हूं, क्लियर है। चलिए, और ये वन टाइम है, एक ही बार आपको देना है। अगर आपका अटेम्प्ट नहीं निकला या अगर आपने अटेम्प्ट दिया ही नहीं या किसी भी वजह से आपको एक और अटेम्प्ट देना पड़ गया तो आपको फिर से नहीं देना है। PRE EXAM सिर्फ पहले ही अटेम्प्ट में एक ही बार आपको देना होता है, it's a one time formality, ठीक है। और ये कंपलसरी है, ये कंपलसरी है। अगर आपने PRE EXAM पास नहीं किया, जो इनका डेट होता है, आप मेन एग्जाम के लिए नहीं बैठ पाओगे, आप एग्जाम फॉर्म ही नहीं भर पाओगे, आप एग्जाम फॉर्म ही नहीं भर पाओगे अगर आपने PRE EXAM क्लियर नहीं किया तो। तो it's mandatory requirement. ODOP is also mandatory requirement. अगर आपका ODOP कंप्लीट नहीं हुआ है, आपका एग्जाम फॉर्म फाइल नहीं होगा, ठीक है। चलिए, फिर कुछ और सवाल आते हैं, सर इसका PRE EXAM का सिलेबस क्या होता है? तो फुल सिलेबस होता है, जो आपका जैसा मेन एग्जाम होता है फुल सिलेबस, उसी तरह से फुल सिलेबस का ये पेपर होता है। फिर इसका कोई स्टार्ट डेट नहीं है, जैसे ही आपने रजिस्ट्रेशन कर लिया है इंस्टीट्यूट के पास, उसके बाद आप कभी भी ये PRE EXAM side by side parallelly घर बैठ के दे सकते हो। फिर ये मैंडेटरी है, ठीक है। और मेन एग्जाम का, मेन एग्जाम का एग्जाम फॉर्म फाइल करने के पहले आपको ये पास करना कंपलसरी है, क्लियर है। चलो अब आते हैं, जैसे ही आपने PRE EXAM ODOP क्लियर कर लिया, अब आप एग्जाम फॉर्म फाइल करने के लिए एलिजिबल हो जाओगे। अब आप एग्जाम फॉर्म कब फाइल करोगे? दिसंबर 22 एग्जाम की मैं बात कर रहा हूं। 26 अगस्त से इसके फॉर्म खुलते हैं। जो आपका आईडी पासवर्ड आपको मिलेगा, उसी आईडी पासवर्ड के अंदर से आपको प्री, अ, मेन एग्जाम का फॉर्म भरना होता है। 26 अगस्त से विंडो खुलेगी और एक महीना मिलता है, 25 सितंबर तक आप विदाउट लेट फी एग्जाम फॉर्म भर सकते हो फॉर दिसंबर 22 एग्जाम्स। और अगर आपकी ये डेट छूट गई, स्टिल आपके पास एक्स्ट्रा 15 डेज होते हैं, नाइन्थ अक्टूबर या कभी-कभी टेंथ अक्टूबर भी होती है, इंस्टीट्यूट का भी पता नहीं, कभी नाइन्थ कभी टेंथ चलते रहता है। तो नाइन्थ या टेंथ अक्टूबर लगभग आपका लास्ट डेट होता है विथ लेट फी। मतलब ये डेट निकल गई तो आपका पूरा अटेम्प्ट निकल गया। तो ये डेट एकदम डेड एंड है, विथ लेट फी नाइन्थ अक्टूबर तक ही आप भर सकते हो। क्लियर है? और फीस कितनी है सर? बारह सौ रुपए सिंगल ग्रुप और बोथ ग्रुप चौबीस सौ। ठीक है, कोई डिस्काउंट नहीं देता इंस्टीट्यूट, सिंगल ग्रुप है तो बारह सौ और बोथ है तो चौबीस सौ। ठीक है, तो ये बस सेकंड फी है जो मैं आपको कह रहा था। रजिस्ट्रेशन की दस हजार एक सौ और बोथ ग्रुप दे रहे हो तो दो हजार चार सौ, ये साढ़े बारह हजार टोटल आपका खर्चा है। ठीक है, चलो धीरे धीरे आपको ये वीडियो शायद एक और बार देखनी पड़ेगी, अभी आपको इतने डेट्स और ये सब टाइमलाइन ख्याल में नहीं आएगी, नहीं आएगी। धीरे धीरे जब आपको अंडरस्टैंडिंग आएगी, आपके मन में और सवाल आएंगे, तब आपको ये वीडियो का ख्याल आना चाहिए कि सर ने यार इसमें सब बताया हुआ है, PRE EXAM के बारे में बताया हुआ है, एग्जाम फॉर्म के बारे में बताया हुआ है, एडमिट कार्ड के बारे में बताया हुआ है। तो ये सब बस आपको वीडियो सेव करके रखना है, इसका लिंक सेव करके रखना है, ताकि बाद में जैसे जैसे आपके मन में सवाल आएगा, आपके मन में अंडरस्टैंडिंग आएगी, तब ये वीडियो आपके और ज्यादा काम आ जाएगा। ठीक है, चलिए फिर इसमें जो डेट्स हैं PRE EXAM और ODOP के, वो यही डेट्स हैं, मतलब पच्चीस सितंबर, यानी एग्जाम फॉर्म की जो लास्ट डेट होती है, एग्जाम फॉर्म की जो लास्ट डेट होती है उसी डेट के पहले आपको PRE EXAM और ODOP क्लियर करना होता है। क्लियर है? और ODOP का कोई एग्जाम नहीं होता, ODOP बस जाके बैठना है, जो वो बता रहे हैं बोल रहे हैं वो सुनना है और सर्टिफिकेट लेके घर आ जाना है। ODOP का कोई भी एग्जाम नहीं होता। क्लियर है? PRE EXAM का प्रॉपर एग्जाम होता है। तो अगर आपको without late fee form file करना है, अगर आपको without late fee form file करना है तो आपकी लास्ट डेट जो होगी PRE EXAM एंड ODOP उसकी होगी पच्चीस सितंबर। ठीक है, अगर आपको without late fee form file करना है तो पच्चीस सितंबर के पहले PRE EXAM ODOP clear कर लो और उसके क्लियर करने के बाद एग्जाम फॉर्म फाइल कर लो। और अगर आपको with late fee form file करना है तो फिर टेक्निकली आपके पास नाइन्थ अक्टूबर तक का टाइम है। मतलब जो भी लास्ट डेट एग्जाम फॉर्म की होती है वही टेक्निकली लास्ट डेट होती है for PRE EXAM and ODOP। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। और फिर जैसे ही आपका एग्जाम का डेट होता है उसके दस दिन पहले आपको एडमिट कार्ड आ जाता है वेबसाइट पे इंस्टीट्यूट की और आपको डाउनलोड करना होता है। तो आपका डेट जो होता है दिसंबर एग्जाम्स का, टेक्निकली वो ट्वेंटिथ दिसंबर या ट्वेंटी फर्स्ट दिसंबर से स्टार्ट होता है। ठीक है, तो ट्वेंटी फर्स्ट दिसंबर से अगर मैं मानूं तो लगभग लगभग इलेवेंथ दिसंबर को एडमिट कार्ड आ जाता है। ठीक है, तो उसके पहले नहीं आता, एकदम आखिरी में आता है एग्जाम के दस दिन पहले। ठीक है, तो ये आपका एडमिट कार्ड का हो गया। फिर है सर आपके सब्जेक्ट्स क्या हैं, ठीक है, आपका परिचय करा देता हूं आपके सब्जेक्ट्स के साथ। दो मॉड्यूल्स हैं सर, मॉड्यूल वन, मॉड्यूल टू, चार चार सब्जेक्ट्स हैं और चार सौ चार सौ मार्क के ये हैं, ठीक है। अब आते हैं पासिंग क्राइटेरिया पे, ठीक है। मेन एग्जाम है ये, ये मेन एग्जाम है। मेन एग्जाम में पासिंग क्राइटेरिया होता है 40 इन ईच सब्जेक्ट, हर सब्जेक्ट में 100 में से 40 मार्क्स आपको लेने हैं और एग्रीगेट पूरा ग्रुप जो है उसमें 50% लेना होता है, मतलब 400 में से 50% यानी कि सब मिला के 200 मार्क आपको मिलने चाहिए। सब में कम से कम 40 40 40 40 भी होने चाहिए, तो 40 40 इंटू चार करोगे 160 तो ये हो गए। तो इंडिविजुअली सब में 40 40 40 चाहिए और एग्रीगेट में चारों मिला के मिनिमम 200 मार्क्स चाहिए, ठीक है। तो ऐसा आपका ड्यूल पासिंग होता है, ऐसा आपका ड्यूल पासिंग होता है मेन एग्जाम का, ठीक है। 40 marks in each subject and 50 percentage, 50 percentage in the entire group, ठीक है। तो दोनों में आपको ऐसा ही करना है। चलो फिर है कि आपके सब्जेक्ट्स क्या हैं सर, कुछ समझेगा नहीं सब्जेक्ट के बारे में। पहला है sir JIGL, jurisprudence interpretation and general law. Second is company law, सबसे मेन आपका जो सब्जेक्ट होता है, कोर सब्जेक्ट जो होता है, जो ब्लड है आपके कोर्स का, दैट इज कंपनी लॉ, ठीक है। फिर है setting up of business entities and closure, ये भी कंपनी लॉ से ही थोड़ा सा रिलेटेड है, ये भी ठीक ठाक इंपॉर्टेंस रखता है आपके करियर में। फिर है टैक्स लॉ, ये भी काफी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है आपके लिए, इनकम टैक्स भी इंपॉर्टेंट है, जीएसटी भी काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये भी one of the important subject होता है आपके करियर के लिए। और ये टैक्स लॉ जो है सर, ये होता है ओएमआर। ओएमआर मतलब एमसीक्यू बेस्ड, मतलब आपको टिक करके आना है, ये रिटर्न पेपर नहीं होता, ठीक है। बाकी सारे रिटर्न पेपर्स हैं, जहां जहां मैंने एमसीक्यू लिखा हुआ है सिर्फ वही एमसीक्यू है, और उसमें निगेटिव मार्किंग भी होगी 0.25, ठीक है। तो टैक्स लॉ मॉड्यूल वन में आपका एमसीक्यू बेस्ड है और उसमें निगेटिव मार्किंग होती है 0.25, क्लियर है। और बाकी तीनों रिटर्न पेपर्स होते हैं। फिर आते हैं मॉड्यूल टू पे। मॉड्यूल टू में है sir corporate and management accounting, ये भी आपका एमसीक्यू पेपर है। कॉर्पोरेट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग मतलब अकाउंट्स के आपके लंबे लंबे क्वेश्चन आपको सॉल्व नहीं करने हैं, एमसीक्यू पेपर है। फिर है security law and capital market, ये भी one of the core subject है आपके पूरे करियर का, सिक्योरिटी लॉ, बरोबर। तो ये भी रिटर्न पेपर है। And third is economic business and commercial law EBCL, and fifth fourth is FSM, ठीक है, एफएमएसएम भी कहते हैं, financial management and strategic management, और ये भी आपका ओएमआर है, ठीक है। तो इन टोटल आठ सब्जेक्ट हैं, divided into two groups, four in one, four in other. पांच रिटर्न पेपर्स हैं, पांच रिटर्न पेपर्स हैं और तीन एमसीक्यू हैं, तीन एमसीक्यू हैं। उसमें एक एमसीक्यू मॉड्यूल वन में है और दो एमसीक्यू मॉड्यूल टू में है। क्लियर है? एक वेग आइडिया आपको आ गई होगी, एक जजमेंट आपको आ गया होगा, ठीक है।
फिर सवाल उठता है सर फर्स्ट दें, सेकंड दें, एक दें, दो दें, क्या दें, ठीक है। तो आपके पास देखो समय कितना है, all depends on the time available, ठीक है। अभी मई चल रहा है, मई तो आप छोड़ दो, जून से लेके दिसंबर तक आपके पास समय है, मतलब पूरा 20 मई से 20 दिसंबर तक आपके पास समय है, ठीक है। जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, ठीक है, इतना आपके पास समय है, मतलब आपके पास सात महीने हैं, ठीक है, सात महीने हैं आपके पास, ठीक है, क्लियर है। तो सात महीने में से अभी जैसे आपको मॉड्यूल आने में ही टाइम लग जाएगा, मॉड्यूल लगभग लगभग डेढ़ महीना लगता है, एक से दो महीना लगता है एवरेज, यानी डेढ़ महीने में एवरेज हर स्टूडेंट को डेढ़ महीने में मिल जाता है। कुछ को दस पंद्रह दिन जल्दी भी आता है, कुछ को लेट भी आता है। ऑन एन एवरेज मैं कहूं तो डेढ़ महीने में, लेकिन ऑन एन एवरेज हर बच्चे के हाथ में मॉड्यूल आ जाता है। क्लियर है? तो वो अभी जैसे आप पास हुए हो, अभी तो आप बहुत खुशी में हो, दोस्तों से मिलोगे, टाइम पास करोगे, सोचोगे, डिसाइड करोगे, पंद्रह बीस दिन तो आपके ऐसे ही निकल जाएंगे, मतलब मई महीना ऐसे ही कंप्लीट हो जाएगा और आप मैक्सिमम क्या कर पाओगे, रजिस्ट्रेशन, वो भी आपको बोथ ग्रुप देना होगा, तो सिंगल वाले तो और टाइम लगाएंगे। तो अगर आपके पास छह से सात महीने हैं, बिलीव मी, डेढ़ महीना तो आप ऐसे ही वेस्ट कर दोगे, ठीक है, एक से डेढ़ महीना तो वेस्ट होने वाला है, आपके ऊपर बचेगा ही पांच महीना। उसमें भी पांच महीने में क्या होता है, आखिरी एक डेढ़ महीना तो आपको रिवीजन के लिए रखना होता है, फिर आपको बीच बीच में ODOP भी करना है, आपको बीच बीच में PRE EXAM भी करना है, आपको EXAM FORM भी फाइल करना है, इसमें भी टाइम देना पड़ता है। आ रहा है समझ में? तो टाइम बहुत कम है, बोलने का मतलब है जब तक आप समझोगे, सोचोगे, करोगे, मतलब बोथ ग्रुप आप नहीं दे पाओगे, बोथ ग्रुप आप नहीं दे पाओगे। मतलब आप एलिजिबल हो, मैं ऐसा नहीं कर रहा हूं कि आप दे ही नहीं सकते, देने के लिए दे सकते हो, मैं पास होने की बात कर रहा हूं, पास करना इतने कम समय में मेरे हिसाब से मुश्किल है, ठीक है। तो आप सिंगल मॉड्यूल के लिए कॉन्फिडेंटली प्रिपेयर कर सकते हो। सिंग, सिंगल ग्रुप का मतलब फुल चांस है, आराम से आप निकाल सकते हो। अगर आप स्टार्टिंग से लेके एंड तक अच्छे से पढ़ाई में लगे रहते हो, ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हो, ज्यादा गलतियां नहीं करते हो, तो सिंगल मॉड्यूल आसानी से इतने टाइम में निकल जाएगा, ठीक है। तो आप एक ग्रुप दिसंबर में दे सकते हो और दूसरा ग्रुप जो है वो जून 23 में दे सकते हो। ये मेरे ख्याल से आइडियल अप्रोच होगी, ये मेरे ख्याल से आइडियल अप्रोच होगी। एक ग्रुप आप दिसंबर 22 में दे दो और एक आप जून 22 में दोगे, दोनों एक एक करके आराम से निकल जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, फिर इसमें आपको आईडी पासवर्ड सब कुछ मिलेगा इंस्टीट्यूट की तरफ से, फिजिकल बुक्स भी आपको मिलेंगे, ठीक है। लगभग एक से डेढ़ महीना लग जाता है। कोविड के वक्त तो बहुत ज्यादा ही टाइम लग रहा था, अब जैसे कोविड नहीं है तो अब मुझे लग रहा है एक सवा महीने या डेढ़ महीने में मिल जाना चाहिए, ठीक है। फिर है वैलिडिटी कितनी होती है सर? ये जो रजिस्ट्रेशन हम कर रहे हैं, ये जो दस हजार एक सौ रुपए हम भरेंगे, इसमें हम कितना समय एग्जाम दे सकते हैं? तो इसकी वैलिडिटी होती है सर पांच साल। पांच साल तक ये वैलिड होता है, पांच साल तक ये वैलिड होता है। तो क्या सर पांच साल के बाद फिर से दस हजार एक सौ देना पड़ेगा? नहीं सर, इंस्टीट्यूट इतना भी वो नहीं है। तो अगली बार जब आप एक्सटेंड कराओगे तो आपको सिर्फ दो हजार रुपए लगेंगे। दो हजार रुपए भर के आप और पांच साल तक उसको एक्सटेंड कर सकते हो, ठीक है। तो रिन्यूअल फी टाइप कंसेप्ट है। पांच साल इनिशियल रजिस्ट्रेशन फी है दस हजार एक सौ और फिर और पांच साल आप एक्सटेंड कर सकते हो by payment of two thousand rupees only. वो भी खत्म हो गया और दो हजार रुपए देके और पांच साल कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो। तो इसमें कोई लिमिट नहीं है, दो दो हजार रुपए भर के आप पांच पांच साल वैलिडिटी को बढ़ा सकते हो। और ये जो वैलिडिटी है सर पांच साल, सुन लो अच्छे से, काफी बच्चों को पूरी जिंदगी भर ये कंफ्यूजन रहता है जब तक वो सीएस करते हैं। ये जो रजिस्ट्रेशन की वैलिडिटी है इसमें एग्जीक्यूटिव भी इंक्लूडेड है, इसमें प्रोफेशनल भी इंक्लूडेड है। मतलब पांच साल में आपको एग्जीक्यूटिव भी क्लियर करना है, प्रोफेशनल भी करना है। समझ में आ रहा है? तो पांच साल में अगर नहीं हुआ तो बस दो हजार रुपए और लगेंगे, टेंशन नहीं है कुछ भी, टेंशन कुछ भी नहीं है, दो हजार रुपए बस और भरने पड़ते हैं, ठीक है। और जो प्रोफेशनल का बाद में रजिस्ट्रेशन करवाओगे उससे वैलिडिटी नहीं मिलती है, वैलिडिटी ये इनिशियल रजिस्ट्रेशन से ही मिलती है और फिर आपको वैलिडिटी एक्सटेंड करानी पड़ेगी अलग से दो हजार रुपए भर के। अभी ये पूरी बात आपको नहीं समझेगी, अभी नहीं समझेगी, मैं वही कह रहा हूं, ये लिंक आप सेव कर लेना, जैसे जैसे आप आगे बढ़ोगे आपको बाद में जब इस पे डाउट आएगा तब आप ये वीडियो फिर से देख लेना, ठीक है। चलो, तो उसको कहते हैं डिनोवो। रजिस्ट्रेशन की वैलिडिटी एक्सटेंड करने को क्या कहते हैं? डिनोवो, ठीक है। चलो, तो अभी आप नए नए हो, आपके पास तो पांच साल है, अभी कोई टेंशन नहीं है, बिना टेंशन के आप अप्रोच करो, ठीक है। जब आपको बहुत ज्यादा टाइम लग जाएगा तब ये प्रॉब्लम स्टार्ट होती है। अगर आप नॉर्मल नॉर्मल पास कर लेते हो तो आपको कुछ ज्यादा दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। चलिए अब आते हैं सर, इससे आप डिसाइड कर सकते हो कि आपको कौन सा मॉड्यूल देना चाहिए, ठीक है। आप कोई भी मॉड्यूल दे सकते हो, पहला वन भी दे सकते हो, पहले टू भी दे सकते हो। काफी बच्चों को ये मिसकंसेप्शन होता है या मिसकम्युनिकेशन होता है कि नहीं पहला ग्रुप वन पहले ही देना पड़ता, ग्रुप टू बाद में ही देना पड़ता। ऐसा कहीं लिखा हुआ नहीं, ऐसा कहीं भी लिखा हुआ नहीं है। आप डायरेक्टली ग्रुप टू भी पहले दे सकते हो, ग्रुप वन भी पहले दे सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं है। तो पासिंग रिजल्ट अगर आप देखोगे तो मॉड्यूल वन का रिजल्ट आता है तकरीबन eight to ten percent, under ten percent he normally वो रहता है। और ग्रुप टू का देखोगे तो फिफ्टीन टू एटी या कभी-कभी ट्वेंटी तक भी आता है, आए ख्याल में। तो डबल रिजल्ट है ग्रुप वन के कंपैरिजन में, ग्रुप टू का डबल रिजल्ट आता है अप्रोक्सीमेटली। आप कोई भी अटेम्प्ट उठा के देख लो, कोई भी अटेम्प्ट उठा के देख लो, डबल रिजल्ट आपको दिखेगा। और इसका रीजन बहुत ही सिंपल है, बहुत ही सिंपल रीजन है, क्योंकि मॉड्यूल टू में दो दो एमसीक्यू पेपर है, मॉड्यूल टू में दो दो एमसीक्यू पेपर है। एमसीक्यू स्कोरिंग होता है, आपको पता ही है, उसमें लिखना नहीं पड़ता, एमसीक्यू पेपर है तो उसमें स्कोरिंग ज्यादा आसानी से हो जाती है, ज्यादा मेहनत नहीं लगती है। और मॉड्यूल वन में एक ही एमसीक्यू है, टैक्स लॉ, और वो भी इतना समुंदर है कि कुछ खास फायदा नहीं है उसके एमसीक्यू होने का, बहुत मुश्किल होता है उसमें भी एग्जम्पशन सेवेंटी एटी लाना बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि वो सब्जेक्ट बहुत वास्ट है। सब्जेक्ट एक है बोलने के लिए, पर उसमें दो सब्जेक्ट हैं, इनकम टैक्स पूरा अलग है, जीएसटी पूरा अलग है, अपने आप में दो अलग अलग बहुत ही वाइड सब्जेक्ट्स हैं आपको, ठीक है। तो कुछ खास इतना फायदा नहीं होता, भाई एमसीक्यू है तो भाई चलो एटी नाइनटी ले लें, उतना भी आसान नहीं है। सिक्सटी तक आपके आ जाएंगे, सिक्सटी तक डिसेंट स्कोर होता है, पर सेवेंटी एटी सब बच्चे नहीं जा सकते क्योंकि उसमें डेटा बहुत ज्यादा है, लॉ बहुत ज्यादा है और प्रैक्टिकल क्वेश्चंस भी उसमें आते हैं, मतलब एमसीक्यू में प्रैक्टिकल क्वेश्चंस, ठीक है। तो आप डिसाइड कर सकते हो, मॉड्यूल वन भी पहले दे सकते हो, मॉड्यूल टू भी पहले दे सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलिए अब मेरे बारे में बता देता हूं भाई, मैं चार्टर्ड अकाउंटेंट हूं, क्वालिफाइड, बचपन में ही बन गया था ट्वेंटी वन ईयर्स में। ऑल इंडिया फोर्टी एट रैंक था मेरा सीए इंटर में, और आठ से नौ साल से अब मैं पढ़ा रहा हूं CA and CS। Full conceptual clarity दूंगा ऑब्वियसली, सब कुछ कवर करूंगा, डाउट सॉल्विंग ये वो, ठीक है। और मेरे सब्जेक्ट्स क्या हैं सर, सीएमए एंड एफएमएसएम, ठीक है, दोनों मॉड्यूल टू में आते हैं। मॉड्यूल टू में दोनों एमसीक्यू पेपर है मेरे, दोनों एमसीक्यू पेपर है और इसमें काफी स्कोरिंग होता है, ठीक है, काफी स्कोरिंग पेपर्स हैं, सिक्सटी सेवेंटी एटी आराम से आ जाते हैं, ठीक है। मतलब एफर्ट्स के कंपैरिजन में कह रहा हूं, जितने एफर्ट आपको एक रिटर्न पेपर में देने होते हैं, मतलब चालीस पैंतालीस भी आप जो एफर्ट मार के रिटर्न पेपर्स में लाते हो, उतने ही एफर्ट में सिक्सटी सिक्सटी फाइव आराम से एमसीक्यू पेपर में आ जाते हैं। तो कम एफर्ट्स में थोड़े से ज्यादा मार्क्स आप ले सकते हो, ठीक है। तो ये सब है सर, ये सब है। आई थिंक अभी जब आप स्टार्ट कर रहे हो इतनी इंफॉर्मेशन आपके लिए काफी है, ठीक है। रजिस्ट्रेशन के बारे में सब बता दिया, फीस बता दिया, डेट्स बता दिया, सब्जेक्ट्स के नाम, मॉड्यूल का डिवाइडेशन, पासिंग क्राइटेरिया सब बता दिया, PRE EXAM के बारे में भी इंट्रोडक्शन दे दिया। अब काफी और सवाल आएंगे आपके मन में कि सर PRE EXAM देंगे कैसे, ODOP का क्या है, तो वो सब मैं आगे बताऊंगा। अभी आपको दोनों करना नहीं है। लास्ट डेट मैंने अभी आपको बता दिया है, पच्चीस सितंबर है, पच्चीस सितंबर तक आपको ODOP और PRE EXAM देना है, मतलब बहुत समय है। और अभी आप ट्राई करोगे भी तो आपको नहीं ख्याल में आएगा, क्योंकि आपको सिलेबस तक नहीं पता, आपके रजिस्ट्रेशंस नहीं हुए, आपको मॉड्यूल्स तक नहीं मिले, तो PRE EXAM और ODOP के बारे में सोच के भी कोई फायदा नहीं है। लगभग डेढ़ से दो महीने के बाद मेरे ख्याल से आपको सोचना स्टार्ट कर देना चाहिए। तो मैं आराम से जून जुलाई में आपको एक और वीडियो बना के दे दूंगा जिसमें मैं आपको इंफॉर्मेशन दूंगा about pre exams and ODOP, तब जाके आपको शायद समझ में आएगा। अभी मैं बताऊंगा भी तो आपको कुछ भी समझ में आने वाला नहीं है, ठीक है। तो इसीलिए मैं ये वीडियो में बहुत ज्यादा नहीं बता रहा हूं कि कुछ कुछ चीजें ग्रेजुअली ओवर द पीरियड ही आपको समझ में आएंगी, ठीक है। और मैं मान रहा हूं कि आप ये चैनल सब्सक्राइब कर लोगे, बेल आइकन भी दबा दोगे ताकि आपको अपने आप नोटिफिकेशन आ जाएगा जब भी मैं वीडियो डालूंगा, ठीक है। तो पांच रिटन पेपर्स हैं और तीन आपके एमसीक्यू पेपर्स हैं। पासिंग परसेंटेज भी मैंने आपको बता दिया ताकि आप जजमेंट ले पाओ आपको क्या करना है, ठीक है। और एग्जाम फी भी बता दी है, एग्जाम की डेट्स, एग्जाम फॉर्म की डेट्स भी बता दी है, रजिस्ट्रेशन की भी डेट्स बता दी है, ठीक है। लगभग लगभग सारी इंफॉर्मेशन दे दी है, ठीक है। तो अभी आप सिर्फ रजिस्ट्रेशन करो और फिर आपको क्लासेस वगैरह के बारे में सोचना होगा कि आप जून से लेके पूरा, मेरे ख्याल से जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, चार महीने, साढ़े चार महीने आपके पास हैं। आप आराम से एक ग्रुप का क्लासेस कर सकते हो, वो आप डिसाइड कर लो, फेस टू फेस करना है, ऑनलाइन करना है, कैसा करना है, जो भी करना है, ठीक है। चार महीने में आप आराम से चार साढ़े चार महीने में आप क्लासेस कंप्लीट कर लो और फिर आखिरी का जो डेढ़ महीना है, एक से डेढ़ महीना आपको रिवीजन के लिए रखना पड़ता है। तो आइडियली थर्टी फर्स्ट अक्टूबर आप डेट रख सकते हो, कट ऑफ डेट, कि थर्टी फर्स्ट अक्टूबर तक मेरे को पूरी जो फर्स्ट रीडिंग होती है अच्छे से सेल्फ स्टडी, सेल्फ स्टडी भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। सेल्फ स्टडी वाले बच्चे भी थर्टी फर्स्ट अक्टूबर का लास्ट डेट रख सकते हैं कि थर्टी फर्स्ट अक्टूबर तक मुझे पूरी पढ़ाई करनी है, अच्छा कवरेज रखना है, अच्छा अंडरस्टैंडिंग रखना है, प्रैक्टिस प्रैक्टिस पूरी कर लेनी है, राइटिंग प्रैक्टिस, और फिर नवंबर फुल एंड ट्वेंटी जो डेज हैं दिसंबर के, वो भी ट्वेंटी के आप पंद्रह ही दिन मिलेंगे आपको। तो डेढ़ महीना आप ये रिवीजन के लिए और टेस्ट सीरीज वगैरह राइटिंग प्रैक्टिस के लिए आप रख सकते हो, ठीक है। तो ऐसा आपका डिवाइडेशन होगा। थर्टी फर्स्ट अक्टूबर कट ऑफ रख लो, थर्टी फर्स्ट अक्टूबर तक आपकी फर्स्ट रीडिंग कंप्लीट हो जानी चाहिए अंडरस्टैंडिंग के साथ, फुल कवरेज के साथ, और नवंबर एंड आधा दिसंबर आपको रिवीजन एंड टेस्ट सीरीज के लिए आपको रखना चाहिए, ठीक है। आइडियली ऐसा एक पैटर्न होना चाहिए, ठीक है। तो ये सब है, ये सब था गाइस जो मुझे बताना था, और इतना ही है सर जो आप अभी समझ पाओगे। इससे ज्यादा मैं धीरे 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 सेपरेट टॉपिक वाइज वीडियो डालूंगा और आपको मैं गाइड करते रहूंगा, ठीक है। चलिए, thank you so much for watching the video. Do like the video और अच्छा लगे और आपके जो फ्रेंड्स हैं उनके साथ जरूर शेयर करें। काफी सारी इंफॉर्मेशन एक जगह पे एक वीडियो में मैंने आपको दे दी है, ठीक है। Thank you so much. Channel subscribe करना ना भूलें। Thank you so much.